स्वागत है आपका अपने YouTube channel ank classes पर। दोस्तों आज इस वीडियो में परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न देख लीजिए, कर्मधारय समास की परिभाषा तथा उदाहरण लिखिए। साथियों आज इस वीडियो में इस प्रश्न का उत्तर मैं आपको सरल एवं सटीक शब्दों में बताऊंगा, ताकि जब भी आप इस प्रश्न का उत्तर अपने उत्तर पुस्तिका पर लिखें तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिल सके। जी हाँ दोस्तों, इसी तरह से आपको लिखना है, आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा। चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले साथियों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल ank classes पर हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब कर एक प्यारा सा कमेंट कर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि यह चैनल आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए तो इसका उत्तर देख लीजिए। सबसे पहले आपको परिभाषा का हेडिंग डालना है, फिर लिखना है जिस समास का पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। बहुत ही सरल है दोस्तों, कोई भी प्रश्न पढ़िए, पूरे मन से पढ़िए, दिल से पढ़िए तो याद हो जाएगा, आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, फिर से एक बार पढ़िए, जिस समास का पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष हो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। बहुत ही सरल है। इसका उदाहरण देख लीजिए साथियों, इसके उदाहरण में लिखेंगे जो पहला है नील कमल, यानी कि नीला है जो कमल। दूसरा है महादेव, महान है जो देव। तीसरा चंद्रमुखी, चंद्र के समान मुख। चौथा चरण कमल, यानी कमल के समान चरण। बहुत ही सरल है, आपको इसी तरह से लिखना है। तो साथियों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल ank classes पर नए हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यह चैनल आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इस तरह से आपको विषय हिंदी और अन्य विषयों का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको प्लेलिस्ट पर मिल जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्द ही मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।